Welcome back everyone. Today we will continue with class 11 geography chapter number 2 structure and physiography. Last lecture में जो है हम आपका डिस्कस कर चुके हैं, हमने जो हिमालय स्ट्रक्चर एंड physiography में आपका हिमालयन माउंटेन के बारे में पूरा डिस्क्राइब किया है। In this video we will discuss about the northern Indian plains, जो आपका ग्रेट इंडियन प्लेन के नाम से भी जाना जाता है, ग्रेट प्लेन्स के नाम से भी जाना जाता है। तो वो ये रीजन है जो आपका आपको दिखाई दे रहा है, ये आपका प्लेन है, प्लेन रीजन है, ग्रेट इंडियन प्लेन के नाम से जाना। Northern plains. The great plains are formed by the alluvial deposit brought by the river, the Indus, the Ganga and the Brahmaputra. जो रिवर्स आपकी ये तीनों इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा एलुवियल डिपॉजिट लेके आती हैं। जो एलुवियल डिपॉजिट्स किसको बोलते हैं? जो रिवर्स अपने साथ पहाड़ों से मिट्टी वगैरह, पत्थर वगैरह जो भी चीज़ें काट के अपने साथ लेके आती है बहा के, उनको एलुवियल डिपॉजिट बोला जाता है। इसी में आपका फिर the plain extend all along, जो आपका all along with the foot of the mountains, जो हमने नॉर्थ में माउंटेन्स देखे उनके बिल्कुल फुट में, जहाँ पे माउंटेन खत्म होते हैं साउथ साइड, वहीं से आपके माउंट प्लेन एरिया शुरू हो जाते हैं। With the width varying from 150 to 300 kilometer, the longitudinal extent from the Indus Delta to Ganga Delta is three, uh, 3200 kilometer. ठीक है, तो इसमें आपका हमने देखा कि भाई इसकी जो विड्थ है वो वेराई करती है, ठीक है, 150 to 300 kilometre north, north to south, ठीक है, नॉर्थ, नॉर्थ से साउथ तक इसमें कहीं पे ये आपकी 150 और कहीं पे आपकी जो है 300 किलोमीटर तक भी देखने को हमें मिलती है। और जो इसका, अ, इंडस जो आपकी वेस्ट साइड पे है इंडिया के, और ईस्ट साइड पे आपकी कौन सी पड़ती है, गंगा जो अपना डेल्टा बनाती है, और इंडस आपकी यहाँ पे वेस्टर्न साइड पे डेल्टा बनाती है, उससे, अ, उसकी जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है इसका वो 3200 किलोमीटर के अराउंड है, ठीक है। And the plain is narrowest in Assam varying between 90 to 100 kilometre. तो ये असम, अ, की तरफ जब बढ़ता है तो ये आपका ये पतला होता चला जाता है, 90 टू 100 किलोमीटर तक इसकी जो आपको विड्थ देखने को मिलती है। It is 160 kilometre wide near Rajmahal hills and 280 kilometre near Prayagraj Allahabad. तो राजमहल हिल्स हैं जो आपकी, वहाँ पर तो ये 160 किलोमीटर देखिए कितना कम हो जाता है। और प्रयागराज जो इलाहाबाद में है आपका वेस्टर्न साइड में आते आते इंडिया के सेंटर में ऑलमोस्ट, वहाँ पे आपका 280 किलोमीटर है जो प्रयागराज आपका इलाहाबाद था, जिसका नाम पहले चेंज करके आपका प्रयागराज रख दिया है। Okay, the depth of sediments varies from place to place but normally it does not exceed 450 metre. जो आपके सेडिमेंट्स जो डिपॉजिट एलुवियल डिपॉजिट ला के जमा करती है, जो हमने जियो सिंक्लाइन देखा था इस लेक्चर में स्टार्टिंग में, जो आपके जियो सिंक्लाइन में जो डिपॉजिट आपके जमा हो-, जमा होते रहते हैं इसके अंदर हमने देखा था, जो रिवर्स यहाँ पे ऊपर से पहाड़ों से जो ला के डिपॉजिट इसमें नीचे जमा करती है, तो वो चीज़ें हमने देखी थी। तो वो आपका जो ये डिपॉजिट्स होते हैं वो उनकी जो डेप्थ होती है वो 450 किलोमीटर एक्सीड नहीं करती है नॉर्मली एवरेज जो है। बट जो मैक्सिमम थिकनेस जो है सेडिमेंट्स की वो हम अगर मान देखी जाए तो वो 3000 मीटर तक मानी जाती है।
In the central part of the plain, जो सेंट्रल पार्ट है प्लेन का उसके अंदर तीन किलोमीटर तक इसकी डेप्थ है जो डिपॉजिट की मानी जाती है। It is gently sloping plain rising from the sea level at the mouth of Ganga to about 200 meter in Punjab. तो जो सी लेवल से आपका जो है ये स्लोपिंग स्टार्ट होती है ऊपर उठना, सी लेवल से आपके प्लेन की जो स्टार्ट स्लोपिंग हल्की हल्की, ज़्यादा नहीं हल्का जेंटल स्लोप, और 200 मीटर पंजाब तक जो है 200 मीटर की जो है आपकी इस पे हाइट मिल जाती है इसको। और जो मैक्सिमम हाइट है आपकी वो 290 मीटर्स है नियर अम्बाला इन हरियाणा। हरियाणा के अंदर आपकी जो इसकी प्लेन एरिया की मैक्सिमम हाइट हमें देखने को मिलती है। After that this area forms water divide between the east flowing and the west flowing rivers. Half of the Great Plain lies in Uttar Pradesh and half in the state of Bihar, West Bengal, Assam, Punjab and Haryana. तो अभी हम इसको मैप में देखते हैं। इधर देखिए आपका जो हमने अभी एक चीज़ देखी कि आपकी जो एरिया है आपका ये पंजाब हरियाणा वाला ये वाला रीजन जो है आपका, इसमें आपका ये क्या करता है, वाटर डिवाइड बिटवीन ईस्ट, जो आपकी ईस्ट में बहने वाली रिवर्स हैं और वेस्ट में बहने वाली रिवर्स हैं उनको डिवाइड करता है ये रीजन, जो ये वाला पोर्शन है आपका ऊपर, ठीक है। और इसी में आपका जो है हमने कौन कौन से रीजन आपके इंक्लूड कर लिए, राजस्थान, राजस्थान हो गया, पंजाब, हरियाणा, और आपका जो हाफ, हाफ ग्रेट प्लेन है आपका वो कुछ उत्तर प्रदेश में भी आ जाता है। हाफ तो आप देखिए उत्तर प्रदेश कितना बड़ा राज्य है, ठीक है। और बाकी हाफ आपका कहाँ पर चला गया, आपका वेस्ट बंगाल में भी, बिहार में भी और असम साइड में भी, ठीक है। और हरियाणा पंजाब में तो है ही फिर ये आपका। Now we will see, we will see the relief features of plain. जो आपके इस रिलीफ के ऊपर, इस धरातल के ऊपर इसके अलग-अलग जो फीचर्स देखने को हमें मिलते हैं। That is great plains have a number of interesting physical features. तो इस ग्रेट प्लेन्स के अंदर भी जो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फिजिकल फीचर्स हैं। From north to south these can be divided into three major zone. तो नॉर्थ से साउथ की तरफ चलते हैं तो हम इनको तीन मेजर जोन में डिवाइड कर सकते हैं, बाबर, तराई और एलुवियल प्लेन्स, ठीक है। तो बाबर तराई तो हो गए अलग, और एलुवियल प्लेन्स के अंदर फिर हम इनको फर्दर डिवाइड कर सकते हैं दो पार्ट में, खादर और बांगर। तो हम कहेंगे कि भाई चार पार्ट्स में हम इसको डिवाइड करते हैं, चार पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, बाबर, तराई, बांगर और खादर, ठीक है। अब इनको चारों को अलग से पढ़ते हैं। आपके जो हमने देखा अभी तक ग्रेट हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक हिमालय, तो शिवालिक हिमालय के एंड से जो एंडिंग पोर्शन है वहाँ से आपका इंडो गंगेटिक प्लेन शुरू हो जाता है एग्जैक्ट, ठीक है। ये इधर आपका पूरा, फिर आगे चल के पेनिनसुलर प्लेटू शुरू हो जाता है।
और जो हमने ये फीचर्स अलग अलग डिवाइड किए हैं इसके आपके, तो हिमालय जहाँ से ख़त्म होता है आपका, जो शिवालिक रेंज हमने देखा है, तो उसके फुट हिल्स पे आपका कौन सा शुरू हो जाती है फीचर, पहला Bhabar, after that Terai, after that Khadar और फिर बांगर। ठीक है, तो ये रीजन आपके जो हैं हमने देखे हैं अभी तक। और बांगर, बांगर और खादर जो है आपके, बांगर आ जाता है पहले, फिर खादर, क्योंकि जो खादर जो होगा आपका वो बिल्कुल रिवर जहाँ से चल रही होगी उसके पास वाला रीजन होता है। और बांगर जो है आपका वो रिवर्स जो खाद, खाद रिवर के बाद खादर और खादर के बाद बांगर। ठीक है, ओल्ड जो आपका डिपोजिशन एरिया होता है जहाँ पर ओल्ड पुराना, पुराने टाइम में रिवर ने डिपोजिशन किया। Let's start with Bangar, oh sorry Bhabar, पहली जो हमने फुट हिल्स पे, शिवालिक के फुट हिल्स पे आपकी, तो it it lies along the foots of the Shivalik. अब ये जो हमने अभी देख लिया, from the Indus to Teesta river, Indus से रिवर से लेकर तिस्ता रिवर तक जो इसका जो है रीजन है। It is narrow, it is a narrow belt eight to sixteen kilometre wide comprising of pebble stepped rocks in the shape, shape of porous beds. तो ये जो पोरस बेड्स जो आपकी शेप होती है वो अभी हम देखेंगे आपके, तो उसमें ये आपका पाया जाता है। तो आपके कुछ इस तरीके के आपके ये स्टोन्स होते हैं, पेबल स्टोन्स होते हैं। ठीक है, ये क्योंकि ऊपर पहाड़ों से आते हैं पत्थर घिस घिस के घिस घिस के आपकी कुछ इस तरीके की शेप ये ले लेते हैं धीरे धीरे आते आते। और ये फिर आपके जो हैं स्ट्रीम्स के बिल्कुल किनारे जो नदियाँ आती हैं बह के, उनके किनारे पे लगे हुए होते हैं जो हिल से आती हैं बह के। और जो porosity of this zone is so high that all streams disappear here. तो पोरोसिटी की हमने अभी जो अब पीछे देखा कि आपके जो ये पत्थर हैं इतने, वो इतने ज़्यादा, वो इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि भाई आपका जो कई बार इन पत्थरों के बीच में जो आपकी रिवर जो स्ट्रीम्स होती है वो डिसअपियर हो जाती है। ठीक है, वो इतने बड़े बड़े होते हैं, सारी जगह फैल जाते हैं और उनके अंदर से पानी निकलता रहता है, लेकिन दिखाई नहीं देता कि वही रिवर फ्लो भी कर रही है इस एरिया में। सो जो आपके बाबर हैं पंजाब के, वो द्वार्स कहलाते हैं असम के अंदर। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारा Terai region. It is situated to the south of Bhabar and runs parallel to it. तो हमने ऊपर मैप में देखा ये बाबर के बिल्कुल साउथ में नीचे लगा हुआ उसके पैरेलल चल रहा है। It is marked by the re emergence of the underground streams of the Bhabar belt. अभी जो हमने रिवर्स देखी आपकी जो उन पत्थरों में लुप्त हो जाती हैं या दिखाई नहीं देती हैं, उनमें डिसअपियर हो जाती हैं, तो इस तराई रीजन में आके वो दोबारा से री इमरजेंस री इमर्ज होती हैं, सामने दिखने लग जाती हैं। ठीक है, the alluvium deposit here is finer than that deposit in Bhabar. तो जो एल्यूवियम डिपॉजिट यहाँ पे पाया जाएगा आपका वो ज़्यादा फाइन, फाइन क्वालिटी में पाया जाएगा बाबर के मुकाबले में, क्योंकि वहाँ पे वो शेप उसकी और छोटी हो जाती है फिर।
After that it is an area of excessive dampness, large stretches are marshy areas due to re-emergence of underground stream. तो यहाँ पे जो है आपकी बहुत ज़्यादा नमी देखने को मिलती है, तराई नमी देखने को मिलती है इस रीजन में, और बहुत ही मार्शी और स्वैम्पी रीजन होता है, दलदल और कीचड़ वाला, ठीक है, मार्शी कीचड़ से भरा हुआ ये रीजन आपका होता है, क्योंकि यहाँ पर आपकी जो स्ट्रीम्स होती हैं वो वापस दिखाई देने लग जाती है इस रीजन में आके, ठीक है। This has a forested region full of wild wild life. तो यहाँ पे जो इतनी ज़्यादा आपकी धाराएँ वापस दिखने लग जाती हैं, कीचड़ दलदल दलदल से भर जाता है एरिया, तो इसी वजह से ये रीजन आपका फॉरेस्ट जो आपके जंगल इसमें बहुत ज़्यादा वाइल्ड लाइफ से भरे हुए होते हैं पूरे। Next is Bangar. It is composed of old alluvium and form of the alluvial terrace above the level of the flood plains. It is often impregnated with calcareous concretion known as kankar. ठीक है, तो ये आपका ओल्ड एल्यूवियम डिपॉजिट से बना हुआ होता है। ठीक है, जैसे कि आपकी ये रिवर यहाँ से फ्लो कर रही है, ओके, इस रिवर में फ्लो कर रही है, तो इसके आसपास ये तो आपकी रिवर होगी, चलो हो गया। और इसके बाद जो है आपका इस रिवर के से जो दूर का रीजन है ये वाला, यहाँ पे आपका ये तराई बेल्ट हो गई, इससे जो मतलब इससे पास लगता हुआ रीजन है वो तराई बेल्ट हो गई। बट अब इससे जो और दूर पहले कहीं पे जो फ्लो रहा होगा, जहाँ पे पहले रिवर फ्लो कर रही होगी, तो वो कौन सा हो गया रीजन आपका, that is बांगर। जो पुराना बंगार, ओल्ड वाला बंगार में ना पुराना सामान बंगार में चला जाता है, तो बांगर बंगार पुराने वाला, ठीक है, जो बीच में रिवर, रिवर के साथ में ये आपका कौन सा खादर, सॉरी खादर रीजन, और खादर से लगता हुआ आपका फिर ये बांगर रीजन, ठीक है, तो ये बांगर रीजन हो गया। और यहाँ पे जो है आपके फ्लड प्लेन से ऊपर वाला रीजन होता है, जो फ्लड प्लेन कौन सा आपका खादर वाला रीजन होता है, और इसमें जो है आपके कैलकेरियस कंसंट्रेशन देखने को मिलते हैं, जो आपके कंकर के नाम से भी जाने जाते हैं, जो छोटे छोटे कंकर होते हैं ना, कैलकेरियस कंक्रेशन यहाँ पे देखने को हमें मिलते हैं। नेक्स्ट is खादर। खादर के अंदर जो लास्ट हमारी इसकी फीचर है प्लेन का, the flood plain which has newer alluvium is called Khadar in Uttar Pradesh and Bet in Punjab. तो ये आपका जो flood plain new alluvium soil, अभी हमने देखा ना ये रिवर आपकी फ्लो कर रही है, ठीक है, लेकिन जो इसके आसपास लगता हुआ ये रीजन है बिल्कुल न्यू फ्लड रीजन है, ठीक है, ये आपका खादर है।
और इसको जो है खादर उत्तर प्रदेश में और बेत जो है पंजाब में जाना जाता है, के नाम से जाना जाता है। A new layer of alluvium is deposit by river flood almost every year. तो रिवर जो आपकी हर साल जिसमें पानी चल रहा है वो हर साल इस रीजन में आसपास में जो हर साल एक नई लेयर डिपॉजिट की जमा कर देती है, लाके ऐड कर देती है। The Khadar is often characterized with fertile soil and intensive agriculture. तो क्योंकि हर साल जो है बढ़िया डिपॉजिट जमा होता है तो इसी वजह से यहाँ पे जो है फर्टाइल सोइल है और बहुत ज़्यादा इंटेंसिव एग्रीकल्चर यहाँ पे देखने को मिलता है। So that's all for today. In the next video we will study about the peninsular plateau.